दोस्तों बॉली बुट से एक और बुरी खबर आ रही है महा भारत के सकनी मामा का किरदार निभाने वाले एक्टर गुफी पेंटल का निधन हो गया है वो 78 साल की थे कल रात ही एक्टरिस सलोचना लाटकर के निधन की खबर आई थी और अब गुफी पेंटल के निधन की खबर ने सब को तोड़ कर रख दिया है गुफी पेंटल पिछले काफी दिनों से मुंबई के एक हॉस्पिटल में भरती थे जिस वक्त गुफी की तबियत बिगडी तब वो फरीदाबाद में थे पहले उन्हें फरीदाबाद के एक हॉस्पिटल में भरती किया गया और उसके बाद उन्हें मुंबई लाया गया लेकिन अचानक से खबर आई कि गुफी पेंटल का हिर्दे गती रुकने की बज़े से निधन हो गया है गुफी पेंटल ने महाबारस सीरियल में मामा सकुनी का करदार निभाया था जिससे ये काफी ज़्यादा फेमस हुए थे और इसके साथ साथ ये बॉली वोड के एक फेमस एक्टर थे गुफी प्रोफेशन से इंजिनियर थे लेकिन उनके भाई फिल्मों में काम किया करते थे और भाई को देखकर साल 1979 में मुंबई आ गए थे साल 1975 में गुफी ने रफू चकर फिल्म से बॉली वोड में डेब्यू किया था इसके बाद वो सुहाग, मैदाने जंग, देश-परदेश और दावा जैसी फिल्मों में नजर आये थे इन्होंने महा भारत के अलावा कर टीवी सीरिल्स में भी काम किया है जैसे अकबर, बीरवल, ओम, नवस शिवाय और सी आईडी जैसे सीरिल्स सामिल है और हाली में स्टार भारत के सीरियल जैक नईया लालकी में भी देखे थे दोस्तों इनके निधन से पूरी बॉलिवूड इंडस्टी में सोप की लहर है तो दोस्तों इस दमदार एक्टर के लिए कमेंट में उमसांती जूर लखें मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में तब तक लिए बाय बाय टेक केर